Hope you all are well. Today we are going to discuss about English grammar worksheet for class 1. Class 1 के लिए English ग्रामर की worksheet के बारे में डिस्कस करेंगे। इसमें वो टॉपिक हैं जो class 1 में बच्चों को कराए जाते हैं। तो इस worksheet के थ्रू आप बच्चों की घर पे अच्छे से प्रैक्टिस करा सकते हैं। कई बार पेरेंट्स को कन्फ्यूजन होता है कि बच्चों को जो पढ़ाया गया है उसको कैसे रिवाइज कराएं, कैसे उनका टेस्ट करके देखें कि बच्चे को कितना आता है कितना नहीं आता है। तो आप इस worksheet के थ्रू उनका चेक कर सकते हैं कि उन्होंने कितना गेन किया है और उनको क्या रिवाइज कराने की ज़रूरत है। तो इस worksheet से आपको बहुत हेल्प मिलेगी। फर्स्ट मैंने इसमें वही टॉपिक कवर किए हैं जो उनको फर्स्ट क्लास में कराए जाते हैं। बच्चों को फर्स्ट क्लास में कुछ टॉपिक तो वो कराए जाते हैं जिनका वो यूकेजी क्लास में ओवरव्यू कर चुके होते हैं, वही टॉपिक उनको डिटेल में कराए जाते हैं, जैसे कि ए एन वोवल कंसेप्ट या फिर नाउन्स, प्रोनाउंस, ये उनको नए इंट्रोड्यूस कराए जाते हैं। तो अब हम अपना worksheet स्टार्ट करते हैं। Fill in the blank with correct vowel. इसमें हमें वोवल्स के साथ इसको इन ब्लैंक्स को फिल करना है। हमारे वोवल्स कौन कौन से होते हैं? ए, ई, आई, ओ, यू। पहले हम बच्चों को बताएंगे कि वोवल्स कौन कौन से होते हैं। ये उन्होंने यूकेजी क्लास में भी पढ़ा होता है, लेकिन उनको रिवाइज कराने के लिए हम रिपीट करते हैं। Then A double P L, ये एप्पल की स्पेलिंग है तो यहाँ पे ई आएगा। A double P L E, O R fill in the blank, N G fill in the blank, तो यहाँ पे ए आएगा एंड यहाँ पे G. Then it's become orange. T R fill in the blank I N, train, T R A I N, train. M fill in the blank N G fill in the blank, क्या बनाइए? Mango, M A N G O, mango. C fill in the blank O, यहाँ पे ओ आएगा। C O W, cow. T fill in the blank B L fill in the blank, T A B L E, table. तो इस टाइप से हम बच्चों को वोवल कंसेप्ट के बारे में बता सकते हैं। Then उनको अपोजिट्स कराए जाते हैं फर्स्ट क्लास में, तो उसकी प्रैक्टिस हम कुछ इस टाइप से करा सकते हैं कि मैच करके देखे बच्चे, जैसे कि बिग, बिग का अपोजिट क्या होगा? स्मॉल, तो वो स्मॉल से मैच करेंगे। अप, अप का अपोजिट होगा डाउन, तो डाउन से मैच करेंगे। डे, डे का अपोजिट नाइट। ड्राई, ड्राई का अपोजिट वेट। न्यू, न्यू का अपोजिट ओल्ड। हैप्पी, सैड। तो इस टाइप से हम उनको अपोजिट्स की प्रैक्टिस करा सकते हैं और बच्चे इसमें इंटरेस्ट भी लेके करेंगे अपोजिट्स के थ्रू। Then उनको class 1 में नाउन्स के बारे में इंट्रोड्यूस कराया जाता है। नाउन्स से, नाउन्स क्या होते हैं? हमारे नेमिंग वर्ड्स होते हैं। अगर आप बच्चों को नाउन का कंसेप्ट समझाना चाहते हैं तो इसी चैनल पे नाउन्स के लिए एक वीडियो डाली हुई है मैंने, आप वो वीडियो भी देख सकते हैं और उसको देख के बच्चों को नाउन्स का टॉपिक करा सकते हैं। तो इसमें हम क्या करेंगे, जो हमें नेमिंग वर्ड्स और नाउन्स दिखाई दे रही हैं हम उनको अंडरलाइन करेंगे। Like Meera is my best friend, तो यहाँ पे मीरा नाउन है। My brother has a white car, यहाँ पे my brother. My uncle live in Delhi, तो यहाँ पे दिल्ली। सॉरी, इसमें कार, कार एक थिंग का नाम है, ये, ये भी एक नाउन है। Sita sings a song, Sita यहाँ पे नाउन है। Delhi is the capital of India, Delhi India ये हमारे नाउन है। The Taj Mahal is in Agra, Taj Mahal and Agra ये हमारे प्लेस के नेम है, तो ये नाउन की तरह यूज होंगे। देन बच्चों को प्रोनाउन के बारे में बताया जाता है। प्रोनाउन कौन से होते हैं? जो नाउन्स के प्लेस पे यूज होते हैं उनको हम प्रोनाउंस बोलते हैं। Like he, she, it, they. Okay, तो अब हम इसको फिल इन द ब्लैंक के थ्रू रिवाइज करेंगे। Meenu says that fill in the blank likes apple. Meenu says that, तो यहाँ पे हम ही का यूज करेंगे या शी का यूज करेंगे? मीनू एक फीमेल है तो यहाँ पे हम शी का यूज करेंगे। Meenu says that she likes apple. Then Ram and fill in the blank mother came today. Ram और उसकी मदर आज आएँगे, तो हिज और हर। राम एक मेल है तो उसके लिए हम हिज का यूज करेंगे। Ram and his mother came today. Then this is a table and fill in the blank is made of wood. This is a table, ये एक टेबल है एंड ये वुड से, लकड़ी से बनी हुई है, तो यहाँ पे इट का यूज होगा या ही का। टेबल हमारी एक नॉन लिविंग थिंग है तो इसके लिए हम इट का यूज करेंगे। This is a table and it is made of wood, और ये लकड़ी से बनी हुई है। देन नेक्स्ट है my name is Manu and fill in the blank am a girl. मेरा नाम मनु है और मैं एक लड़की हूँ। शी और आई, तो एम के साथ हम आई का यूज करते हैं। My name is Manu and I am a girl. Fill in the blank is an actress. She और ही। एक्ट्रेस हम फीमेल के लिए यूज करते हैं तो हम यहाँ पे शी का यूज करेंगे। She is an actress. Then कुछ इस टाइप से बच्चों को सेंटेंस के बारे में बताया जाता है। बच्चों को कन्फ-, बहुत सा-, बहुत ज़्यादा इसमें कंफ्यूजन होती है कि सेंटेंस के बाद फुल स्टॉप लगाना है, क्वेश्चन मार्क लगाना है, फर्स्ट लेटर कैपिटल लेना है। तो हम कुछ इस टाइप से उनकी प्रैक्टिस करा सकते हैं कि इसमें उनको कैपिटल लेटर, फुल स्टॉप और क्वेश्चन मार्क के थ्रू सेंटेंस को सही से अरेंज करना है। Like Riya is not happy. Riya, Riya हमारा फर्स्ट लेटर जो है सेंटेंस का वो कैपिटल में आएगा। Riya is not happy. Then यहाँ पे फुल स्टॉप का यूज होगा। तो इस टाइप से हम उनको सेंटेंस का सही जो फॉर्मेशन होती है वो सिखा सकते हैं कि सेंटेंस के बाद फुल स्टॉप यूज करना है एंड फर्स्ट लेटर हमारा कैपिटल में होना चाहिए और ये एक नेम है, नेम का फर्स्ट लेटर कैपिटल में ही होना चाहिए। जैसे कि वेयर इज योर बुक, तो डब्ल्यू हमारा कैपिटल में होगा, where is your book. Then ये एक इंटेरोगेटिव सेंटेंस है तो यहाँ पे हम क्वेश्चन मार्क का यूज करेंगे। तो इसी टाइप से बच्चे इन सेंटेंस को सही से लिखेंगे और फिर उनकी प्रैक्टिस होगी इससे और उनको पता चलेगा कि सेंटेंस को कैसे मेंशन किया जाता है, कहाँ पे फुल स्टॉप आता है, कहाँ पे क्वेश्चन मार्क आता है, इन सब की क्लियरेंस होगी। देन class 1 में बच्चों को टेंस कंप्लीट नहीं कराया जाता, उनको वर्ब की फॉर्म कराई जाती है कि पास्ट टेंस में वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज होगी, प्रेजेंट टेंस में फर्स्ट फॉर्म यूज होगी। तो इस टाइप से उनको समझाया जाता है। तो हम उनको कुछ इस टाइप से वर्ब की दे सकते हैं और उनको बोल सकते हैं कि पास्ट फॉर्म लिखनी है हमें इस वर्ब की। जैसे कि पुश, पुश की पास्ट में सेकंड फॉर्म यूज होती है pushed, enjoy enjoyed, want wanted, knock knocked, clean cleaned. तो इस टाइप से हम बच्चों को पास्ट टेंस की फॉर्म की प्रैक्टिस करा सकते हैं। देन उनको कुछ इस टाइप से एक जंबल फॉर्म में हमने कुछ वर्ड्स दिए हैं और उनको उनको अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करना है। तो उनको अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करेंगे बच्चे। जैसे कि यहाँ पे इनको अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करने के लिए हम देखेंगे कि फर्स्ट कौन सा है जो फ-, मतलब लेटर कौन सा पहले आता है और कौन सा बाद में आता है, तो उसके अकॉर्डिंग उनको अरेंज करेंगे। जैसे कि यहाँ पे आगरा, आगरा हमारा सबसे पहले आएगा। देन बी से कोई लेटर स्टार्ट, कोई वर्ड स्टार्ट हो रहा है तो पहले उसको लेंगे, लाइक बनाना, तो यहाँ पे हम बनाना को लिखेंगे। देन एग, यहाँ पे एग आएगा। देन लैम्प, यहाँ पे लैम्प लिखेंगे। देन यहाँ पे रेट आएगा। देन सन, पहले प्लम आएगा, plum, then rat, then sun, then table and then water. तो इस टाइप से हम उनको अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करने के लिए कुछ वर्ड्स दे सकते हैं जिससे उनको अल्फ़ाबेट की अच्छे से पहचान हो जाएगी। इस टाइप से हम class 1 के बच्चों को English की प्रैक्टिस करा सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी टाइप की बहुत सारी वीडियो आपको इस चैनल पे देखने के लिए मिलेंगी। Thank you all for watching this video.